हेलो एंड वेल्कम बेक माई यूट्यूब चैनल MS Maths Jam अफ्लोड करता हूँ बेस सी Mathematics and IIT Jam से रिलेटेड वीडियो लक्चाइज तो इन दिस वीडियो Function of One Variable से रिलेटेड जो concept है उसके बारे में समझने कोशिच करेंगे तो बात करते हैं यहाँ पे Interior Extremum Theorem के बारे में कि Interior Extremum Theorem क्या होती है Function of One Variable के सारे वीडियो आप अमारे प्लेडेड में जाके देख सकते हैं साथ है IIT Jam से रिलेटेड सारे वीडियो जो हैं आप अमारे प्लेडेडेड में जाके देख सकते हैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गीवन है सो बात करते हैं Interior Extremum Theorem के बारे में सो यह Theorem क्या होते हैं इसको समझते हैं तो बात करते हैं सबसे पहले कि C is an Interior Point in Interval I सो आरे एक I Interval में एक Interior Point जो है वो C है और यहाँ पे at which FI tends to R यानि कि FI to R है has an Extremum Value एक Extremum Value है उसपे और F' जहाँ पे 0 है अब इसको समझते हैं क्या होता है Note Point सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं कि एक Function is Continuous on Close Interval A B सो आर एक Close Interval आपको गिवन है उसमें Function जो है वो Continuous है सो आर यहाँ पे अगर उसके हम first derivative में अगर value put करते हैं सो आर वो 0 से greater than होती है in a open interval आनि कि open interval नोगो क्या होने चाहिए यह उससे greater than होने चाहिए so then Function is increasing सो आर यह increasing और decreasing के लिए इसका concept हम use कर सकते हैं सो आर हमारे पास में एक example ऐसे example से इसको समझने कोशिश करते हैं सबसे पहले हम इसका f dash x find करते हैं सो आर इसका derivative हम अगर find करते हैं यह 2x होतार यह आपको कहरा है in close interval 0 to 4 सो आर 0 to 4 में जब हम इसकी value यहाँ पर put करते हैं सो आर मैं इसकी value put करता हूँ तो 0 यह 0 हो जाता है और यहाँ पर value f dash में 4 put करने पर यह 8 हो जाता है तो यहाँ पर function की value है वो कैसी आ रहे है greater than 0 आ रहे है और दूसरा यहाँ पर यह equal 0 भी है तो इस case में क्या होता है कि यह function जो होता हो increasing function होता for example हम बात करते हैं कि यह हमारे पास में ऐसा इसका curve जो होता है इस x is equal to 4 0 to 4 वाले interval में यह increasing function होगा आपको देख सकते हैं यहाँ से यहाँ तक यह function कैसा है increasing function है इस function के increasing है इसको हम क्या कहता है continuous भी है इस case में दूसरा increasing भी है और यह open intervals बिलोंग कर रहा है इस चीज आपको समझनी चाहें और sin x का अगर मैं 0 to pi इसका interval लेता हूँ और sin का जो graph होता है 0 to pi में यह 0 होता है और यह pi होता है इस case में अब हम बात करते हैं यहाँ पे pi by 2 to pi ओके यहाँ पे क्या होता है actually यहाँ पे f dash x होता हो greater than 0 होता है wait एक second आपको तोड़ा अच्छे इसमें clear करता है हम देखते हैं कि sin का जो graph होता है कुछ इस type से बाता है आपके पास में जो graph होता है वो ऐसा होता है अब यह अगर pi by 2 से pi के अगर मैं बात करता हूँ यह function कैसा होता है यहाँ pi by 2 होता है यहाँ pi होता है यह function कैसा होता है इसमें F' x hothatah, वह less than 0 होता ह। और वहार इस case के एकर मैं बात करता हूँ, इसमें F' x hothatah, वह क्या होता है? greater than 0. मतलब यहांसे function increasing है, और यहांसे function जो है, वो decreasing function है. अब हमी बात करते हैं, इसके first derivative test के बारे मैं, है यहां पर हम कहते हैं कि इस case में यहां पर point c यहार fc हो जाएगा अब f dash x के मैं बात करता हूं तो यहार वो 0 से less than होगा क्योंकि यहां पर function जो हो increasing sorry decreasing और यहां पर increasing है तो क्या हो जाएगा f dash x greater than 0 हो जाएगा अब कहीं कहीं ऐसा होता है यह कब होता है जो प्लस से माइनस की तरफ होता है यहां पर ऐसे देखने को मिलेगा जहां पर दो पॉइंट जोगा उस पर value क्या होगी 0 मिलेगी इस case में क्या हो जाएगा f dash less than f dash होगा स्कॐर के जो कई यहां वहाँ सकते है आपको क्या मिल रही है रहले है इस case मैंने कि minus force is zero 는ं आपको क्या मिल रहा है? decreasing मिल रहा है है और zero से four में क्या मिल रहा है? increasing मिल रहा है मतलब क्या हो जाएगा f- जो है वह यहाँ पर greater than है dock 잉लिए less than हो जाएगा और यह क्या हो जाएगा greater than zero हो जाएगा मतलब increasing function हो जाएगा इस टाइब से आप इसकी value को समझ सकते हैं अब बात करते हैं second test of extreme value इसको में आपे clear करते हैं कि इसका मतलब क्या होता है इसको समझ लेकर लिए हम क्या करते हैं एक example से तुर इसको समझ लेकर उसे पहले आपको बता जेता हूं कि f dash c is equal to 0 और f double dash c अगर उसका 0 से छोटा होता है तो यह वो maximum value देगा at x is equal to c similarly अगर यह उल्टा होता है 0 से बड़ी value देता है तो यह उस टाइम पर क्या होगा एक minimum value होगा और example हम इस example से समझने कोशिश करते हूं सबसे पहले इसका e f dash x find करता हूं So e are f dash x वो आयगा और क्या हो जायगा इसके लिए यहां पर value find करने पर यह minus 2 हो जाएगा और यार इसका क्या हो जाएगा यह 2 आगया आयगा तो 2 minus x और यार minus x का करेंगे तो minus 1 हो जाएगा मतलब यह मिलेगा आपको प्लस 4, 2 माइनस x हो जाएगा, अब अगर यहाँ पर इसमें, मैं अगर 0 पुट करता हूँ तो मुझे क्या मिलता है, x equals to 2 मिलता है, यह आगया हमारे पास में c ओके, यह क्या आगया हमारे पास में c अब बात करते हैं, डबल डैस x की अब इसमें यह पूराट 0 हो जाएगा यहनि की, 0-1 ओके, हाँ, यह हो जाएगा 4 और –1 हो जाएगा, –x का –1 हो गया, इसमें आपको क्या मिलता है, –4 मिलता है, मतलब less than 0 है, जब भी f double dash तो बताब less than 0 होता है, तो यह क्या देता है, maximum value देता है यह क्या हो जाएगा, maxima हो जाएगा इस point के लिए, अब यह आप वो करो से भी समझ सकते हैं, कि यह maxima है या minima है, कैसे है, हम इसको करो से समझ लेता है, तो यह बात करते हैं, इसके लिए, इसका जो करो बनेगा, वो minus की तरफ चलेगा, actually this is a parabola, na, fx is equal to minus 2, 2 minus x all square, यानि कि y is equal to ax square जो बनता है, वो यह इस टाइप से होता है, और यह minus ax square है, और y 2 minus x है, तो यहाँ से start होगे, यह parabola है से चलेगा, और इदर से यह से चलेगा, तो यह क्या हो जाएगा इसका कर हो जाएगा, तो यह graph हो गया अब इस graph का आप देख सकते हैं, x is equal to 2 मिलेगा, और यह graph कैसा देगा, x is equal to 2 पे इसकी value maximum value होगी, similarly अब अगर मैं यहाँ पे plus कर देता हूं, for example, अगर मैं यहाँ पे fx is equal to 2, x minus 2 का all square अगर लेता हूं, तो यह क्या मिलेगा, मुझे f dash is equal to, मुझे मिलेगा यहाँ पे 4 मिलेगा, minus 4, 2 minus x हो जाएगा, और इसकी value 0 put करने पे x is equal to 2 मिलेगा, बट अगर मैं इसका f dash find करूंगा, f dash x find करने पे मुझे यहाँ पे इसकी value 4 मिलेगी, जो कि greater than 0 होगी, मतलब यह क्या देगा, इसका minima होगा, अब यह minimum value कैसे देगा, हम इसको भी यहाँ पे यह minima होगा, इसको भी यहाँ पे करूंगे द्वारा समझ सकते हैं, यहाँ बात करते हैं, इस करूंगे बारे में, तो यहाँ पी x equals to, वापस 2 आ रहा है, यह जाएगा x equals to 2 और वापस यह parabola बन रहा है, और वो इस टाइप का parabola, तो आप देख सकते हैं, इस पुरे करों के लिए यह वाली value जो है, वो minima है, तो मतलब क्या होगा, आपको इतना सा ध्यान रखना है, कि f' is greater than 0, then यह जाएगा minima, और f' is less than 0, यह जाएगा maxima, ओल्टा concept है, बड़ा है, तो minimum होगा, और 0 से छोटा है, तो maximum होगा, swear यह trick आप याद यह रख सकते हैं, extremum value के लिए, swear I hope आपको इसका concept जो है, वो अच्छे तरह किसे clear वा होगा, so thanks for watching this video, keep watching MS Maths and subscribe the channel MS Maths.